YouTube पर quality content की कमी नहीं है बस उन्हें परकने में समय लगता है ऐसे में higher mathematics पर वीडियो ढूनना और भी मुश्किल चैनल को subscribe करें ताकि मैं आपके लिए और वीडियो लाता रहूं Now let's begin Hello friends, welcome back to another video of this playlist इससे पहले हमने previous video में देखा था कि field क्या होता है और उसके different different examples हमने देखे थे Make sure that कि आपने वो video जरूर देखा हो तो ही आपको ये video से connection हो पाएगा तो इस video में हम देखेंगे some properties of f of x अब ये f of x क्या होता है वो बेले मैं आपको बता देता हूँ Suppose आपके पास एक field है f Suppose आपके पास है एक field f अब वो field है इसका मतलब क्या वो ring होगा more or commutative ring है और उसके पास unity है और इस f के अंदर जितने भी non-zero element है वो सब के सब क्या है unit है इसका मतलब क्या उसके लिए multiplicative inverse exist करता है Suppose f मानलो आपके पास एक zero होगा एक unity होगी और some elements like a, b, c, d सब non-zero elements है तो f of x क्या हो जाएगा f of x आपका हो जाएगा it is a set of all polynomials the polynomial in general कैसा दिखता है आपको पता है a0 plus a1 x raised to the power 1 plus a2 x square plus up to so on plus a n x raised to the power n where the coefficients of this polynomial a0 a1 so on an belongs to that field f that field f तो basically f of x क्या होगा यह बहुत सारे polynomials contain करेगा और उस polynomials के जितने भी coefficients होंगे वो सारे कहां से लिए गये they are taken from the field f वो field f से लिए गये है तो वही हम इसे कहेंगे f of x example के तोर पे suppose मैंने define किya z2 z2 में elements आपको पता है 0 and 1 और हमने देखा था कि zp जो p for prime zp एक क्या होगा field होगा सिर्फ p prime के लिए ही होगा field हमने देखा था उस previous video में तो z2 है यह एक field है अगर मैं f of x इस पर define करूँ इसका मतलब क्या ही? इसके पास बहुत सारे polynomials होगे in such that उन सब की coefficients या तो 0 होगे या तो 1 होगे तो x minus 1 इस field के अंदर इस f of x के अंदर यह polynomial जरूर आएगा हाला कि यह linear है उससे कोई फरक नहीं पड़ता है यहाँ पे x का coefficient आप देख सकते हो जो की है 1 और यहाँ पे आप देख सकते हो x raised to the power 0 का coefficient again है minus 1 क्या minus 1 इसके अंदर आता है? जी नहीं आता तो minus 1 की allowed हमें नहीं है तो यहाँ पे सिफ प्लस 1 हम लिख सकते है x square plus 2 हम प्लस 2 भी लिख नहीं सकते है यहाँ पे हमें सिफ लिख सकते हैं x square plus 1 and so on आप जितने चाहें उतने polynomial बना सकते हो इसमें 0 polynomial भी आएगा इसमें 1 भी आएगा constant polynomial भी आएंगे and so on एक और चीज़े मैं आपको बता देना चाहता हूं कि f of x जो की contain कर रहा है set of all polynomials whose coefficients are taken from that field f and more important इस f of x के अंदर जितने भी units होंगे same units जो इसके अंदर है z2 के अंदर वो ही units यहाँ पर आएंगे अगर मैं बात करूँ इस z2 के अंदर कौन कान है unit कभी भी z2 के अंदर non zero element को छोड़ कर zero element को छोड़ कर जो भी non zero element है वो सब के सब unit होते है तो इसके अंदर अगर मैं आपसे पूछू कि Z2 के अंदर unit कौन है जो कि यह सिंगल टन सिर्फ आपका जो हकी है 1 यह जो 1 है यही आपका unit है अगर मैं बात करूँ कि F of X का unit कौन है तो आपको simply बोलना है कि वो होगा 1 ठीक है तो यहाँ पर हमने देखा कि F of X क्या होता है अब हम इसके कुछ properties देखेंगे और इस properties के जितने भी proof है मैंने सब पर वीडियो बना रखा है उन सब का मैं description में link आपको दे दूँगा बढ़ते है first property की तरफ जो पहली property आती है वो की है division algorithm holds in F of X इसका मतलब क्या division algorithm जो सी की हम school high school में पढ़ते थे की divisional algorithm क्या होता है सेम या पर भी divisional algorithm hold करेगा for the polynomials आपने school में देखा था अगर मैं integers की बात करूँ set of all real integers positive integers तो A और B आपके पास दो integers such that B is not equal to 0 we can write it as A is equal to BQ plus R this means that there exist a unique Q and unique R such that we can express A as A is equal to BQ plus R यह हमने schools में देखा था but मैं बात करूँ यहाँ पे हमने polynomals के लिए भी देखा है और इस division algorithm का मैंने proof दे रखा है आप चाहे तो description में जाए वहाँ पे link है तो बढ़ते है next property की तरफ जो की कहता है कि आपका जो f of x है वो है principal ideal domain तो f of x is PID principal ideal domain अब principal ideal domain क्या होता है same question arise हो रहा है तो description में जाए वहाँ पे link दे दिया है तो f of x क्या हो जाएगा principal ideal domain और हम जानते है every principal ideal domain is ufd unique factorization domain तो हम बोल सकते है f of x is ufd क्योंकि जितने भी principal ideal domain होते है वो सब के सब unique factorization domain होते है हलाकि मैंने unique factorization domain पे वीडियो नहीं बनाया है पर वो जल्दी बनाके मैं upload कर दूँगा तो बढ़ते हैं next property की तरफ जो की कहता है the units the units of f of x the units of f of x are the are the non-zero elements non-zero elements are the non-zero elements in f ये देखो अभी तो just मैंने इसी का पता है आपको कि अगर मुझे f of x की units find करने है इसका मतलब मुझे क्या find करना पड़ेगा वो जो field f है उसके अंदर जितने भी non-zero elements है वो कौन होते है unit होते है कैसे बोलता है क्योंकि definition of field बोलता है न तो इसलिए हम बोल सकते है the units of f of x are the non-zero elements in f suppose example के तोर पे मैंने z5 ले लिया आपको पता है zp, p for prime अगर यहां पे prime number है तो वो क्या होता है एक field होता है और आप जानते हो z5 मतलब यह elements होंगे उसके अंदर तो z5 आपके पास एक field है अगर field है तो उसके अंदर जितने भी non-zero elements है जो की यह है यह सब के सब क्या होंगे units होंगे तो units कौन कौन है 1, 2, 3, 4 these all elements are units अगर मैंने एक f of x बनाया मतलब it is a set of all polynomials which coefficients of that polynomials are belonging to this field f जो की field z5 है यहां पे जिसके जितने भी coefficients होंगे इस polynomial के अंदर उन सब के coefficients इस field में से लिये गए है तो अगर मैं पूछू की f of x के अंदर units क्या क्या है तो आपको simply बोल देना है इसके अंदर units वो होंगे जो की non-zero element इस field के अंदर है तो इसके अंदर भी units बन जाएंगे 1, 2, 3, 4 तो same units इसके लिए भी work करेगा तो यही मैं आपको पहले भी explain कर दिया था तो बढ़ते हैं last property की तरफ जो की कहता है if p of x if p of x is irreducible if p of x is irreducible अगर आपने क्या किया एक p of x define किया p of x लिया कहां से लिया इस f of x में से लिया moreover वो क्या है एक irreducible polynomial है irreducible polynomial in f of x then f of x factor p of x यह जो है principle ideal है इस पर हमने वीडियो देख रहा है is a field and conversely is also true conversely is also true तो क्या कहा रहा है अगर आपके पास एक p of x polynomial है जो की irreducible है और irreducible क्या होता है इस पर भी मैंने वीडियो बना रहा है और इस पर examples भी देखिए अगर आपके पास एक p of x एक polynomial है जो की irreducible है then f of x factor p of x मतलब जो generator of p of x is a field and conversely part is also true मतलब अगर आपके पास यह जो term है p of x factor p of x यह जो की आपकी कोसेट बनने वाला है is अगर यह field है तो आप महाँए से conclude कर सकते हो कि p of x क्या होगा irreducible होगा कि दोनों वे से यह statement true है ठीक है और इस statement का proof मैंनो already दे रखा है इसका अगर आपको proof जानना है तो आप description में जाएए वहाँ पर आपको इसका definitely proof मिल जाएगा क्योंकि यह proof हमने कर रखे बहुत ही आसान सा simple सा proof था इसको मैं आपको एक example से समझाता हूँ आपको और चीश समझ में आ जाएगा मान लो f of x suppose आपका जो field है suppose आपका जो field है वो z to define क्या क्या है तो आपका f of x क्या बन जाएगा it is a set of all polynomials whose coefficients are either 0 और 1 या फिर दोनों हो सकते मतलब coefficient 0 या फिर 1 ही होंगे x square plus x plus 1 ठीक है ये polynomial मैंने कहां से लिया इस f of x में लिया आप देख सकते हो इस polynomial का coefficient क्या है 1 है इसका भी 1 है और ये भी 1 है इसका मतलब क्या ये जो f of x जो p of x polynomial है इसके जितने भी coefficient है सब z2 में से लिए गए है तो ये आपके पास एक field f of x है आपके पास अब हमें क्या बुला है कि मैं जो आपको एक coefficient बनाने वाला हूँ जो कि ये f of x factor generated by this polynomial जो कि ये x square plus x plus 1 तो ये क्या बनेगा ये बनेगा field बनेगा तिये अगर ये field है तो इसका मतलब क्या x square plus x plus 1 क्या होगा ये एक irreducible polynomial होगा अगर आप इसको देखो इसकी highest power कितनी है 2 है ये एक quadratic equation है और हम जानते है अगर quadratic equation है आपके पास अगर quadratic हो या फिर cubic हो हमने देखा है इसके लिए proof एक theorem है next वीडियो में आपको theorem का proof मैं दे दूँगा अगर उस theorem क्या कहता है अगर आपके पास एक polynomial है जिसकी degree 2 है या फिर 3 है अगर उसके लिए roots exist करते है इस f of इस field के अंदर तो हम बोल सकते है ये reducible है अगर root exist नहीं करते है तो ये irreducible है तो अगर आप देखो z2 के अंदर दो element है एक है 0, एक है 1 चोड़ पुट करके दिखते है अगर 0 को मैंने पुट कया 0, 0, सिर्फ 1 बच रहा है इस नोट जीरो इस नोट रूट अफ इस polynomial वन को पुट करते है तो 1 प्लस 1 जो कि होता है 2 ये 2 चल रहा है अपना मॉडूलो इसलिए 0 हो जाएगा प्लस 1 अगेन 1 रिमेंटर मिल रहा है अगेन 1 टम बच रहा है इसका मतलब क्या ये भी जो 1 है इस नोट जीरो अफ पॉलिनॉमिल और फिर रूट तो हम देख सकते हैं कि इस पॉलिनॉमिल के लिए रूट एग्जिस्ट नहीं करता है इसका मतलब क्या ये पॉलिनॉमिल क्या हुआ इर्रिडिसीबल हुआ अगर ये पॉलिनॉमिल इर्रिडिसीबल है तो ये जो कोसेट बनेगा f of x factor इस पॉलिनॉमिल इस फिल्ड क्या बनेगा फिल्ड बनेगा क्यों फिल्ड बनेगा ताकि हम समझ पाए कि आपकी पसंद क्या है कमेंट कीजिए, शेर कीजिए और सबसे जरीरी बाद चैनल को सबस्क्राइब कीजिए ठैंक यू सो मच लव यू, टेक केर, बाई बाई